Gharelu Upay में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको बताने वाला हूँ दिवाली पर कौन से ऐसे पांच रंग हैं जिनसे आप अपने घर को सजाएं तो साल भर साल भर आप सुख समृद्धि पा सकते हैं। अगर आप यह जानना चाहते हैं कि घर के कौन से रूम में या कौन सी जगह पर कौन सा रंग करवाना चाहिए तो आप इस वीडियो को अंत तक देखते रहें और जानिए। दिवाली के पहले घर की रंगाई पुताई करवा रहे हैं तो यह टिप्स आपके लिए बहुत ज़रूरी जानना चाहिए। घर की साज सज्जा एवं रंग रंगाने के लिए दिशा के अनुसार चुने यह समृद्धिदायक रंग और पाएं साल भर खुशहाली व सुख समृद्धि। आइए हम आपको बताते हैं। हिंदू धर्म के सबसे बड़े त्यौहार दिवाली के लिए इन दिनों कई दिनों से घर में साफ सफाई, रंग रंगना का दौर शुरू हो जाता है। घर में सुख, शांति और प्रसन्नता का वातावरण बना रहे, इसके लिए लोग घर की साज सज्जा व रंगाई के लिए वास्तु और फेंगशुई के टिप्स भी आजमाते हैं। आप भी सौभाग्य के लिए घर रंगवाते हैं समय ध्यान रखें जो मैं पांच बातें बताने वाला हूँ। पहला बात जो है, घर पर बैठक कक्ष सबसे अहम होता है, इसलिए यहाँ की दीवारों पर विशेष तौर पर ध्यान देने की ज़रूरत होती है। यहाँ पर भूरा, गुलाबी, सफ़ेद या क्रीम कलर सबसे अच्छा माना जाता है। यहाँ पर इन रंगों के पर्दे या तकिए का कवर का भी इस्तेमाल शुभ फल देता है। भोजन कक्ष को रंगवाते समय आसमानी, हल्का हरा, गुलाबी रंग करवा सकते हैं। इससे हमेशा ऊर्जा व ताजगी का संचार होता है और सकारात्मकताएं बनी रहती हैं। और दोस्तों, जिस तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ तो इस तरीके से अगर आप रंग रंगवाते हैं तो अवश्य आपको खुशियाँ आपके घरों में साल भर बनी रहेंगी। आइए तीसरा टिप्स जानते हैं। रसोई घर में सफ़ेद रंग हमेशा अच्छा माना जाता है। हालांकि यह गंदा भी बहुत जल्दी होता है, लेकिन अगर आप नियमित तौर पर सफाई बनाए रखें तो यह बहुत ही सकारात्मक प्रभाव छोड़ता है।
पांचवा जो टिप्स है, शयन कक्ष भी काफ़ी महत्वपूर्ण होता है। यहाँ पर भी आप हल्का हरा, आसमानी, गुलाबी जैसे रंग को इस्तेमाल कर सकते हैं, जिन्हें देखकर मन हमेशा प्रसन्न रहे। इससे आपके रिश्ते भी में भी बहुत मधुरता आती है। बाथरूम या शौच, अगला जो टिप्स मैं दे रहा हूँ, पांचवा टिप्स, बाथरूम या शौचालय के लिए हल्का गुलाबी या फिर सफ़ेद रंग ही सबसे बेहतर होता है। ख़ास तौर से बाथरूम में गुलाबी रंग का प्रयोग ताजगी बनाए रख, रखता है और आप आंतरिक खुशी का महसूस, खुशी महसूस करते हैं। तो दोस्तों, आशा करता हूँ आप भी जान गए होंगे कि घर के किस कक्ष में या घर में कहाँ पर कौन सा रंग इस्तेमाल करना चाहिए, जिससे आपके घर में सकारात्मकता बनी रहे और साल भर खुशियों का माहौल बना रहे। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इसे तुरंत लाइक करें और शेयर करें। शेयर क्यों करें? इसलिए ताकि आपकी तरह और भी जो लोग हैं जो घर में किस जगह पे कौन सा रंग करना चाहिए अगर वो जानना चाहते हैं तो उनको भी यह बात पता चले। इसलिए इस वीडियो को व्हाट्सएप, फेसबुक या जो भी आपका सोशल मीडिया जहाँ पर भी आप इस्तेमाल करते हैं वहाँ पर शेयर ज़रूर करें, ताकि आपके फ्रेंड्स या आपके जान पहचान के जो भी लोग हैं वो भी इस चीज़ को जान सकें। अगर आपके मन में इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी सवाल या सुझाव आ रहा हो तो हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना ना भूलें। और दोस्तों, अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल Gharelu Upay अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे तुरंत सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल पर हम आपके लिए ऐसे ही नुस्खे, ऐसे टिप्स, ऐसे उपाय लेकर आते रहते हैं। आगे भी आपको ऐसी ही जानकारियाँ प्राप्त होती रहे, इसलिए आप हमारे यूट्यूब चैनल Gharelu Upay तुरंत सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।